नमस्कार, स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा और एक बार फिर देश की बड़ी खबरों के साथ मैं हाजिर हूं। आज की सबसे बड़ी खबर जुड़ी हुई है प्रधानमंत्री मोदी से। जी हां, मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं, राजगढ़ में हैं और उसके बाद इंदौर का भी वो दौरा करने वाले हैं। दरअसल तकरीबन 400 से ज़्यादा परियोजनाएं यहां पर हैं जिसका कि आज वो शिलान्यास करेंगे और एक बहुत महत्वपूर्ण बांध राजगढ़ के इलाके का है जिसको आज जनता को सौंपा जाएगा। और इस इलाके में जिस तरीके से बारिश पर तमाम किसान निर्भर थे, अब इस बांध से थोड़ी सहूलियत उन्हें ज़रूर मिलेगी। उसके बाद वो इंदौर का रुख करेंगे, एक जनसभा को भी संबोधित करना है उन्हें, कई सारी परियोजनाओं का शिलान्यास करना है। और अपनी आज की राजगढ़ की जो जनसभा थी जिसमें उन्होंने कहा कि जो नफरत फैलाने वाले लोग हैं वो लगातार जमीन से कटते जा रहे हैं। निशाना निश्चित तौर पर विपक्ष पर रहा होगा, लेकिन अब भी फिलहाल उनके संबोधन की ये जो एक महत्वपूर्ण बात थी ये चर्चा का विषय बनी हुई है। मध्य प्रदेश में इस साल चुनाव भी हैं, इस लिहाज से भी प्रधानमंत्री का ये दौरा बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। और कहा यह जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान उस मंच पर प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ करते नजर आए और जो कुछ काम मध्य प्रदेश सरकार ने या केंद्र सरकार ने किया है उन तमाम उपलब्धियों को भी उन्होंने गिनवाया। यानी पूरी जो स्ट्रैटेजी है, पूरी जो रणनीति है वो निश्चित ही 2018 के अंत में मध्य प्रदेश के चुनाव को ध्यान में रखते हुए बनाई जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रधानमंत्री के बाद Amit Shah की। Amit Shah आज जम्मू के दौरे पर हैं। वैसे देखें तो पीडीपी और बीजेपी के जो गठबंधन था वो खत्म होने के बाद ये पहला मौका होगा जब Amit Shah जो है वो जम्मू कश्मीर पहुंच रहे हैं और वहां वो एक जनसभा को संबोधित भी करेंगे। चार बजे के आसपास का वक्त है, जिसके बाद वो जो है पहुंचने के बाद वहां पर आरएसएस के दफ्तर भी जाएंगे और काफ़ी और महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा करेंगे। एक लिहाज से और भी ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि आज श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो कि जनसंघ के संस्थापक थे उनकी पुण्यतिथि भी है। तो आज बीजेपी इसे एक विशेष तौर के रूप में बना मना रही है जिसे बलिदान दिवस कहा जा रहा है। और इस बलिदान दिवस से जुड़ा हुआ जो कार्यक्रम है वो जम्मू की ज़मीन पर होगा, जम्मू में होगा, जहां पर Amit Shah शिरकत करेंगे। सोशल मीडिया के जो कार्यकर्ता हैं वो किस तरीके से काम करें, कैसे प्रचार प्रसार करें, यहाँ के जम्मू के वहां से भी उन लोगों से बातचीत कैसे हो सके, इस विषय पर भी आज Amit Shah का फोकस होगा। देखना है कि इस यात्रा के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। आपको बता दें कि सेना की हिट लिस्ट एक बार फिर चर्चा का विषय है। ऑपरेशन ऑल आउट टू यानी ऑपरेशन ऑल आउट पार्ट टू का आगाज हो चुका है। 21 आतंकियों की लिस्ट एक बार फिर बन चुकी है और सेना इस वक्त फॉर्म में है और इन 21 आतंकियों के खात्मे करने के लिए लगातार ऑपरेशन शुरू हो चुके हैं। कहा यह जा रहा है कि इन 21 आतंकियों को ऑपरेशन ऑल आउट पार्ट टू का हिस्सा बताया गया है और ये जो सूची है इसे खत्म करना इस वक्त सेना की प्राथमिकताओं में है।
नजर हमारी बनी रहेगी। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। अगली खबर भी कश्मीर से ही जुड़ी हुई है। एक बेहद हैरान करने वाली खबर जो गृह मंत्रालय के पास उनके खुफिया सूत्रों के हिसाब से आई है, वो ये है कि कश्मीर में ISIS महिला आतंकवादियों से अपना प्रचार प्रसार करवा रही है। जी हाँ, कुछ ऐसी खबर है। इस खबर की पुष्टि PANCHAYATI TIMES नहीं करता, इस खबर की पुष्टि हम नहीं करते, लेकिन गृह मंत्रालय के पास जो खुफिया रिपोर्ट्स आई है, सूत्र ये कह रहे हैं कि अब कश्मीर में ISIS अपनी पैठ बनाने की कोशिश कर रहा है, वो भी महिला आतंकियों के साथ। बड़ी चुनौती गृह मंत्रालय के लिए भी और सेना के लिए भी। नजर हमारी इस खबर पर बनी रहेगी। अपडेट्स इस खबर से जुड़ी हम आप तक पहुंचाएंगे। आज की अंतिम खबर, जरा खेल जगत का रुख कर लेते हैं। विराट कोहली की बात करेंगे। आपको याद होगा हमने आपको बताया था कि विराट कोहली गर्दन की तकलीफ की वजह से परेशान हैं, लेकिन फिलहाल उनके फैंस के लिए, भारतीय टीम के लिए एक अच्छी खबर है कि इंग्लैंड दौरे के लिए विराट कोहली बिल्कुल फिट हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रवि शास्त्री के साथ बैठे उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल स्वस्थ हूं और भारतीय टीम के खेलने के लिए उत्साहित भी हूं। आपको बता दें कि इंग्लैंड के लिए टीम रवाना हो चुकी है, विराट कोहली भी उस टीम का हिस्सा हैं। अनुष्का शर्मा उनकी पत्नी खुद उन्हें सी ऑफ करने पहुंची थी, उन्हें छोड़ने पहुंची थी और ऑल द बेस्ट के साथ विराट कोहली इंग्लैंड के लिए रवाना हो चुके हैं। भारतीय टीम और प्रशंसकों के लिए बेहद अच्छी खबर कि विराट कोहली स्वस्थ हैं और इंग्लैंड की सीरीज का हिस्सा हैं। तो ये थी आज की बड़ी खबरें जो हम आप तक पहुंचा रहे थे। हमारी कोशिश होती है कि एक क्लिक के जरिए आप तक देश की बड़ी खबरें पहुंचे। आपका आने वाला कल आज के दिन से कहीं ज्यादा बेहतर, कहीं ज्यादा अच्छा हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद, नमस्कार।